नमस्कार दोस्तों, मैं राजन तिवारी आप सभी लोगों का मेरे चैनल jyotish mantraa में हार्दिक स्वागत करता हूं। अगर आप मुझसे और मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे दी गई सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। हमारे भारतीय समाज में एक बहुत ही अजीब सी परंपरा है कि जैसे ही बच्चा स्कूल जाना शुरू करता है उसके माता पिता की चिंताएं शुरू हो जाती हैं। पता नहीं बच्चा बड़ा होकर क्या बनेगा, इंजीनियर बनेगा, डॉक्टर बनेगा कि वकील बनेगा, आई ए एस ऑफिसर बनेगा, क्या बनेगा। इस प्रकार की चिंताएं शुरू हो जाती जैसे ही बच्चा स्कूल जाना शुरू होता है। लेकिन आपकी चिंता हवा में उड़ते हुए कागज़ के उस टुकड़े के समान है जिसको ना तो अपनी मंजिल का पता होता है और ना ही डायरेक्शन का। मतलब आप जानते ही नहीं कि आपका बच्चा क्या बनने वाला है। तो आपकी इसी समस्या और चिंता को ध्यान में रखते हुए हमने वीडियो की एक श्रृंखला तैयार की है, यानी वीडियो के एक बहुत सारे एपिसोड बनाए हैं जिसके माध्यम से आप बड़ी आसानी से पता कर पाओगे कि आपका बच्चा बड़ा होकर किस फील्ड में जाएगा या कौन सा प्रोफेशन को चूज़ करेगा। वीडियो में कुंडली के माध्यम से, हस्तरेखा के माध्यम से और आपकी यानी आपके बच्चे की आदतों के हिसाब से ये आसानी से पता कर पाएंगे कि आपका जो बच्चा है वो किस फील्ड में जाएगा या किस प्रोफेशन को वो चुनेगा। हमारे जो आने वाले एपिसोड है, मतलब आने वाले जो हमारे वीडियो है, वो सभी वीडियो किसी न किसी प्रोफेशन को लेकर होगा, जैसे कि डॉक्टर, इंजीनियर, वकील, आई ए एस ऑफिसर या टीचर, ऐसे बहुत सारे प्रोफेशन हैं हमारे भारतीय समाज में। उन प्रोफेशन को हम किस तरह से पहले ही बच्चा जब हमारा थोड़ा सा बड़ा होता है, स्कूल जाना शुरू होता है, उसी समय हम आसानी से उनको पता कर पाएंगे कि हमारा बच्चा इस फील्ड के लिए जन्म लिया है इसने, तो हम उस तरह से उसकी तैयारी आसानी से करवा पाएंगे। क्योंकि आपने बहुत बार ऐसा देखा होगा कि कोई बच्चा इंजीनियर की फील्ड में चल जाता है, उसको बी भी कर लेता है, लेकिन इसके बाद में उसका दिमाग थोड़ा अलग होता है और वो सोचता है यार बी तो छोड़ो, चलो हम एम बी ए कर लेते हैं। एम बी ए करता है और वो किसी अच्छी कंपनी में सी ई ओ बन जाता है, जबकि पढ़ाई किस कौन सी की थी उसने, बी किया था, लेकिन बाद में सी ई ओ बन गया। कभी कभी आपने ये देखा होगा कि एम एस सी बच्चा ने कर लिया है और बाद में वो वकील बन गया। ठीक है, तो ऐसे बहुत बार आपने देखे होंगे कि उसने पढ़ाई बहुत सालों तक एक कोई दूसरी की थी, लेकिन बाद में प्रोफेशन कोई दूसरा चूज़ किया, क्योंकि हमने शुरू से उस हमको पता ही नहीं था या बच्चा को भी पता नहीं था कि उसकी पर्टिकुलर फील्ड है क्या। उसने कोई सी भी जो किसी ने कहा वो मान लिया और पढ़ने लगा। बाद में जब बड़ा हुआ और उसका दिमाग चला तो उसको पता चला कि यार मेरी मेरी फील्ड तो ये है ही नहीं, मेरी फील्ड तो दूसरी है, और फिर उसने बाद में उसको चेंज किया। ऐसे आपने बहुत बार देखा होगा। अगर आपको ये पहले ही पता चल जाए कि मेरी फील्ड ये है या मेरे बच्चे की फील्ड ये है, तो आप उसको ज़्यादा कंसंट्रेट हो जाओगे, उसको ज़्यादा फोकस हो, होगे उसके ऊपर और ज़्यादा टाइम उसको दे पाओगे। पता लगे आपने दस साल तक किसी दूसरी फील्ड के लिए मेहनत की और उसके बाद आपने चेंज की चेंज करके दूसरी फील्ड में गए, तो आपके ये दस साल तो बेकार हो गए ना। अगर वो दस साल उस पर्टिकुलर फील्ड में लगाते तो शायद आपको ज़्यादा उससे ज्ञान प्राप्त होता।
तो इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम ये वीडियो तैयार कर रहे हैं। तो आज इस प्रोफेशन की बात कर रहे हैं वो है डॉक्टर्स, कि आप अपनी कुंडली में या अपने हाथ की रेखाओं पर या आपकी अपनी आदतों के हिसाब से किस प्रकार से देख पाओगे, किस प्रकार से पता कर पाओगे कि आपकी फील्ड कौन सी है या आप आगे जाकर क्या बनने वाले हो या आपका बच्चा आगे जाकर क्या बनने वाला है। सपोज़ करिए कि आप डॉक्टर बनना चाहते हैं, यानी कि चिकित्सक बनना चाहते हैं, तो पहले कुंडली चेक कर लीजिए कि क्या आपकी कुंडली में चिकित्सक बनने का यानी डॉक्टर्स बनने के योग है भी कि नहीं है। तो इसके लिए ज़रूरी ग्रह कौन से होंगे? सूर्य, चंद्र, मंगल और बृहस्पति। ये चार ग्रह क्यों होते हैं? क्योंकि सूर्य होता है आपको उच्च शिक्षा देने का ग्रह। दूसरा नाम आता है चंद्रमा का, क्योंकि चंद्रमा का संबंध दवाई और औषधियों से है और डॉक्टर बनने के लिए इन चीज़ों की ज़रूरत तो पड़ती है, तो इसलिए आपकी कुंडली में चंद्रमा का स्ट्रांग होना जरूरी है। तीसरा नाम आता है मंगल का, क्योंकि अगर आप डॉक्टर बनना चाहते हैं तो आपके अंदर हिम्मत होनी चाहिए, साहस होना चाहिए। बिना साहस बिना हिम्मत के आप कैसे किसी का इलाज कर पाओगे, कैसे किसी को इंजेक्शन लगा पाओगे, कैसे किसी का ऑपरेशन कर पाओगे। तो इन सब के लिए ज़रूरी है मंगल का स्ट्रांग होना। इन तीनों ग्रहों की जो शक्तियां हैं इनको कौन कंट्रोल करेगा? वो करेगा बृहस्पति। अगर आपका बृहस्पति ठीक है तो इन तीनों ग्रहों को वो एक सीध में या कह सकते हैं कि अनुशासन में चलाता रहेगा। तो इन चार ग्रहों का स्ट्रांग होना आपकी कुंडली में ज़रूरी है, तभी आप एक सफल डॉक्टर बन सकते हो। लेकिन बात अब ये आती है कि डॉक्टर तो हम बाद में बनेंगे ना, पहले पढ़ाई की जो शुरुआत है वो कैसे होगी, वो कैसे पता करेंगे कि बच्चे के रुझान किस तरफ है। अगर किसी बच्चे की कुंडली में शनि स्ट्रांग है यानी कि मजबूत है, तो उस बच्चे का जो रुझान है फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो की तरफ होगा। बड़ी आसानी से आप पता कर सकते हैं। जि, जिसकी भी कुंडली में शनि अच्छा होगा, जि, जिसकी भी कुंडली में शनि स्ट्रांग होगा, उसका जो मन है अक्सर फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो की तरफ लगा रहेगा। चलिए हमने ये तो पता कर लिया कि किस तरह से हम उसका मन पता कर सकते हैं कि कौन सी सब्जेक्ट की तरफ वो जा रहा है। अब सब्जेक्ट तो हमने चूज़ कर लिया, लेकिन हम एंट्रेंस एग्जाम कैसे क्लियर करें? तो फिर नाम आता है शनि का, क्योंकि शनि वो ग्रह है जो किसी भी इंसान को एंट्रेंस एग्ज़ाम क्लियर करवाता है, और वो भी कौन सी, डॉक्टर्स के एंट्रेंस एग्ज़ाम जो है उसको क्लियर करवाने में शनि का बहुत बड़ा हाथ होता है। तो अभी हमने जिन चार ग्रहों की बात की, जैसे सूर्य, चंद्र, मंगल और बृहस्पति, इन चारों ग्रह का संबंध किसी भी प्रकार से यदि प्रथम भाव यानी लग्न भाव में, या पंचम भाव में, या षष्ठम यानी छठे भाव में, या सप्तम यानी सातवें भाव में, अष्टम यानी आठवें भाव में, दशम माने दसवें भाव में और द्वादश मतलब बारहवें भाव में किसी भी प्रकार से इनका संबंध होता है, किसी भी प्रकार से इनका योग बनता है, तो वो व्यक्ति हंड्रेड परसेंट चिकित्सा की फील्ड में यानी डॉक्टर्स की फील्ड में जाएगा।
अब संबंध किसी प्रकार से बन सकते हैं, यानी कि हो सकता है कि पंचम भाव का जो स्वामी है वो दशम में बैठा हो, या दशम भाव में दो ग्रह जैसे मंगल और सूर्य बैठे हों, या मंगल और चंद्र का जो योग है वो हो सकता है छठे भाव या आठवें भाव में हो। इस प्रकार से कोई सा भी कनेक्शन अगर बनता है तो वो इंसान यानी वो व्यक्ति चिकित्सक की फील्ड में जाने के उसके फुल योग हैं। ये तो हुई कॉमन बात। अब हम पर्टिकुलर बात करते हैं। यदि लग्न में मंगल स्वराशि का या उच्च राशि का है तो उस व्यक्ति को चिकित्सा की फील्ड अवश्य मिलती है। लग्नेश बलवान होकर यानी लग्नेश अच्छा होकर अगर नवम भाव में बैठा है तो भी उसका चिकित्सा के क्षेत्र में जाने के योग होते हैं। अगर नवमेश यानी नवे भाव का स्वामी दसवें भाव में हो या दशमेश यानी दसवें भाव के स्वामी के साथ अच्छे संबंध बनाते हो तो भी उसके चिकित्सा के क्षेत्र में जाने के योग होते हैं। यदि दसवें भाव में मेष, सिंह, धनु और वृश्चिक इनमें से कोई सी भी राशि हो तो भी उसके चिकित्सा के क्षेत्र में जाने के योग होते हैं। प्रथम भाव, चतुर्थ भाव, सप्तम भाव और दशम भाव में इनमें से किसी में भी अगर सूर्य, चंद्र और बृहस्पति के साथ अगर मंगल युति करता है, यानी किसी या तो मंगल सूर्य की युति हो सकती है, मंगल चंद्र की युति हो सकती है, मंगल बृहस्पति की युति, इनमें से किसी या चारों एक साथ भी हो सकते हैं। अगर इनमें से कहीं पर भी वो युति करते हैं यानी कि एक साथ आते हैं तो उसके डॉक्टर बनने के योग फुल होते हैं। तो चलिए ये तो हमने बात कर लिया कि किस प्रकार से आप कुंडली के माध्यम से जान पाओगे कि आपका बच्चा डॉक्टर्स की फील्ड में जा सकता है या नहीं। तो चलिए हम जानते हैं आप हस्त रेखा के माध्यम से कि किस प्रकार हस्त रेखा से आप आसानी से पता कर पाओगे कि आपका बच्चा या आप खुद चिकित्सा की फील्ड में जा सकते हो या नहीं, या डॉक्टर बन सकते हो या नहीं। तो ये रहा आपका हाथ। अगर मंगल और जो बुध का पर्वत है वो दोनों स्ट्रांग हो यानी मजबूत हो, उभरे हुए हो, साथ में उस पर उसके ऊपर कोई भी कटी पिटी रेखाएं ना हो, कोई दाग धब्बे ना हो, कोई क्रॉस का निशान ना हो, पहली कंडीशन हो गई। दूसरी कंडीशन, आपकी जो उंगलियां हैं वो लंबी हो, गोल हो और आगे से पतली हो या फिर चपटी हो, इनमें से कोई सी भी कंडीशन हो सकती है। तीसरी शर्त ये रहेगी कि आपकी जो उंगलियों के जो फर्स्ट जॉइंट है, ये जो चारों उंगलियों के जो फर्स्ट जॉइंट है वो आपके अच्छे होने चाहिए, मजबूत होना चाहिए। चौथी कंडीशन, जो आपका ये बुद्ध पर्वत है, ये जो बुद्ध का पर्वत है, इसके ऊपर तीन से चार खड़ी रेखाएं इस टाइप की रेखाएं होनी चाहिए। ये खड़ी रेखाएं ऐसे ऐसे चार, तीन या चार रेखाएं खड़ी रेखाएं उस पर होना चाहिए। सूर्य रेखा, सूर्य रेखा आपको मालूम ये सूर्य की उंगली है, ये जो रेखा होती है यहाँ पर उसको हम सूर्य रेखा बोलते हैं। तो सूर्य की रेखा स्पष्ट होना चाहिए, गहरी होना चाहिए और साथ ही जो मस्तिष्क रेखा, ये बीच में जो मोटी रेखा होती है उसको मस्तिष्क रेखा बोलते हैं, ये मस्तिष्क रेखा भी आपकी मजबूत और गहरी होना चाहिए।
और इसको किसी भी दूसरी जो रेखाएं हैं वो काटे नहीं। अगर ये चीज़ें आपके हाथ में मजबूत हैं तो आप हंड्रेड परसेंट डॉक्टर बन सकते हैं। अब हम बात करते हैं आदतों के हिसाब से कैसे पहचान सकते हैं। तो अगर कोई बच्चा डॉक्टर्स की फील्ड में जाना चाहेगा या डॉक्टर्स की फील्ड उसकी है तो वो क्वेश्चन बहुत करेगा। बचपन से ही क्वेश्चन उसके अंदर बहुत, वैसे बच्चे अक्सर क्वेश्चन बहुत करते ही हैं, लेकिन ये बच्चे ज़्यादा ही क्वेश्चन करेंगे और साथ में टेक्निकल के क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। दूसरी आदत ये है कि उनको गुस्सा बहुत आएगा, बात बात पे उनको गुस्सा आने लगेगा। दूसरा, वो जो चटपटी चीज़ें हैं, मतलब स्पाइसी फूड है, उसके खाने के शौकीन होंगे। उनकी जो याददाश्त है वो ज़्यादा होगी और बच्चों की अपेक्षा। बच्चे के अंदर सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत रहेगा। तो इस प्रकार की आदतों से भी आप पता कर सकते हो कि आपका बच्चा किस फील्ड में जाएगा। तो चलिए, इन सभी चीज़ों के द्वारा हमने जान तो लिया कि आपका जो बच्चा है वो डॉक्टर्स की फील्ड में जाएगा, पर अभी बहुत से काम बाकी है। जैसे डॉक्टर कौन सा डॉक्टर बनेगा, वो फिजिशियन बनेगा कि सर्जन बनेगा कि वो आयुर्वेद का डॉक्टर बनेगा, ऐसी बहुत सी फील्ड होती है डॉक्टर्स के अंदर भी। लेकिन अगर आप चाहेंगे कि मैं ये भी बताऊं तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आप मुझे कमेंट में बताएंगे कि आपको ये भी जानना है तो इसके लिए एक और वीडियो मैं आपको बना के दूंगा। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो और इसमें दी गई जानकारी? अगर इसमें किसी प्रकार की भी आपको दिक्कत आ रही है, किसी तरह की आपको प्रॉब्लम आ रही है, तो आप कमेंट्स के थ्रू मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय। हिंद।